तो हेलो फेंट कैसे हैं आप दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं सेमसंग का जो इंटरनेट ब्राउजर होता है जो कि सेमसंग के हर मोबाइल में प्रिइंस्टॉल होता है सेमसंग इंटरनेट ब्राउजर दोस्तों आज उसके इंदर नए अपडेट आया या बुछ सकते हैं कुछ दिन पहले नए अपडेट आया था करते हैं या कोई वेबसाइट खुलते हैं तो वहाँ पर चेंज नहीं होता वह फॉंट वहीं दिखाएगा जो क्योंके डिफॉल्ट फॉंट रहते हैं बट अब इंटरनेट ब्राउजर में अपडेट आ चुका है अब आप उसको अपने जो आपके करेंट और जो आपका आपको दिखने वाला है जो अच्छा मजा आने वाला है तो मैं आगे आपको बता हूंगा सब नए फीचर कहां मिलेंगे कैसे उसको यूज करना है तो आगे चलते हैं दोस्तों वीडियो को पूरा देखी को तो यह आप समझ पाएंगे चलते हैं मेरे नाम सभी और और आप चलते हैं यहां पर यहां ब्राऊजर में यहाँ पर मैं कहीं कभी कोई इसी वी website खोल लेता हूं या Google पे कुछ भी सर्चमार लेता हूं Like मैंने Google पर लिख दिया Instagram About ठीक है तो मैंने यहाँ पर लिख दिया About तो यह मैंने यहाँ पर सर्चमार लिया Google पर तो आप ये देखेंगे ये जो इसका fonts रहे है, ये पुराने style में आ रहे हैं कोई इसमें नया नहीं आ रहा तो इसको enable कैसे करने है तो इसको enable करने के लिए आपको करना क्या है ? यहां जाना है आपको यहां थ्री डॉट्स में थ्री लाइन में यहां जाना है आपको यहां पर आपको एसा इंटर्फिर्ज दिख रहा होगा तो आपको करना क्या है यहाँ पर लिखा ही हूई आपके फॉइंट का नाम आ चुका है जो आपका इंस्टाॉल है यहाँ पर क्लिक करना है जिस्टार्ज है अपको बोलेगा तो री स्टार्ड योर इंटानेट ब्राऊजर तो आपको okay कर देना है तो यहाँ पर restart हो जाएगा आपका internet browser इसके बाद तो आप यह देखेंगे अप आपका page reload हो चुका है और जो आपके current आपकी जो language है या fonts है आपके यह वहाँ पर हो चुका है आपको दूसरा में यहाँ पर change करके दिखा लेता हूँ तो वहाँ पर भी modify हो जाएगा तो change करने के लिए setting में डिस्प्ले में डिस्प्ले में जाने के लिए यहाँ पर font style में और यहाँ पर अब मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ Samsung sense करके जो कि मेरे पास installed है अगर आपके पास और भी जादा है तो आप करके दिए सकते हैं definitely सारे font वहाँ पर खाम करने वाले तो अब यहाँ पर आगया है अब जैसे यह refresh होगा आप दिखेंगे हैं पर fit change हो गया जो कि बहुत ही कमाल का feature है जो भी आप यहाँ पर करेंगे कोई सी website पर भी जाएंगे सब पर वह सेम हो जाएगा जो कि आपके current fonts है जो कि मुझे सबसे अच्छा feature लगा तो दूसरा जो feature बताने मालों दोस्तों वह भी बहुत ही कमाल का है तो उसके लिए मैं चलता हूं यहाँ पर आप यहाँ पर कोई से YouTube वीडियो पे जा सकते हैं या कोई से भी जहाँ पर आप वीडियो प्ले करना चाहते हैं तो वहाँ जाकर अगर आप अग्कम ताकि notification नहां है तो मैंने यहाँ देख रहे हैं आप यह वीडियो प्ले हो रही है तो यहाँ पर कहीं भी आप कहीं भी कोई वेब पेज पर वीडियो प्ले करेंगे तो आपको एक option देखने वाला यहाँ पर यह तीन आपको दिख रहे थे यह आपको जो तीन चीज पर यहाँ पर आपको जाएंगे तो यह सीधा आपको शेयर करने के लिए बोलतेगा जहां पर भी आपको अपने डिवाईस में स्मार्ट व्यू के शेयर कर सकते हैं और जो तीसरा वाला है वो भी बहुत ही कमाल का फीचर एसी के अंदर यह यहाँ पर आपको दिख रहा प्राउजर में आप इसका यूज कर सकते हैं तो यह जो ऑप्शन है हर वहाँ पर चलेगा जहां पर वीडियो की होंगी तो मैंने यूटूब इसलिए नहीं खुला है क्योंकि मैं अपनी वीडियो प्ले नहीं कर सकता इसलिए मैं इंस्टाग्राम की वीडियो प्ले करके द ब泡व श्रय करेंगे तो सबसे आप डिकन के सेकेंगे सेकेंड नमर पर पर आपको प्शन मिल रहा है वीडियो औरको और कैसे आपको यूज करना है तो आपको मिल जाएगा तो य यहां पर आपको मिल रहा है privacy and security का option आप यहां पर जाएंगे तो आप यह देखेंगे मेरा यहां पर basic security recommended है तो यह पूरा security नहीं तो यह security की परपस से दे रखा है यहां पर आप जितने भी आपको pop-up कर देना है तो इसमें आपकी security बनी रहेगी और यह आपको देख रहे हैं क्या क्या security रहेगी ब्लॉग backward redirection ब्लॉग pop-ups ब्लॉग एप मतलब pop-ups जो आपने देखा हुए advertise बढ़ाती ही किसी पर जाएंगे तो आपको दिख भी रहा होगा अपने इतने सारे यहां पर यूज करें हुए नैवर में आप मैंने उसको always कर दिया smart anti-tracking तो यह tracking करता रहेगा कि कौन-कौन यह उनको track नहीं करने देगा जो की कमाल का feature है जो एक और last feature बताने वालों दोस्तों वो है qr code का अब यहां पर आपको qr code का scan करने का option है जो पहले नहीं आता था अब यहां पर आप qr code भी scan कर सकते है तो qr code scan करने के लिए आपको करना क्या होगा दोस्तो मैं आपको बताय तो दोस्तों यह चार कमाल के वीचर आए इसमें तो उमीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी तो थैंक यू तो दोस्तों मुझे उमीद है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कम ही दोस्तों आप मेरी डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ लिंक आपको डिक्ष्टन पर मिल जाएगा तो धैंक्यों